Hello, welcome to Lucknow Naama academy. मैं आप लोगों को sociology पेपर फर्स्ट आप सेमेस्टर फर्स्ट डिस्कस करा रहा था, जिसमें से मैंने आप लोगों के साथ syllabus डिस्कस कर लिया था और व्हाट इज़ sociology भी डिस्कस कर लिया था। ये वीडियो उन लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होती है, हो जाएगी जो लोग Lucknow University और उससे एफिलिएटेड कॉलेज से Sociology से बीए कर रहे हैं। तो हमने प्रीवियस वीडियो में व्हाट इज़ sociology ये डिस्कस कर लिया था और थोड़ा बहुत common sense के बारे में भी आप लोगों को बता दिया था। उसी के कंटिन्यूएशन में ये वीडियो है, जिसमें आज इसमें देखेंगे कि जो Sociology है एंड जो common sense है उनके बीच जो है हम लोग सिमिलैरिटी देखेंगे। ठीक है, तो सिमिलैरिटी देखेंगे हम लोग। तो सिमिलैरिटी में जो पहला पॉइंट है वो आप लोग नोट कर लीजिए, साथ साथ में पेन पेपर लेकर बैठिए, उसके साथ साथ जो हम पॉइंट बोले, पहला पॉइंट दूसरा पॉइंट, उसको आप लोग नोट की करते जाइए और उसको रिवाइज कर लीजिएगा। जब भी आप एग्ज़ाम में लिखने जाएंगे उन पॉइंट की मदद से आप लोग आसानी से अपने आंसर्स को लिख सकते हैं। तो पहला पॉइंट इसमें है, जो फर्स्ट पॉइंट है उसमें ये लिखा जाता है, बोला जाता है कि sometimes folk wisdom is closed to socio. जो हमारा फोक विजडम है, common sense है, वो Sociology के बहुत आसपास है। जो Sociology और common sense है इनमें एक बड़ा डायरेक्ट रिलेशन है। तो इसमें जैसे एग्जांपल दिया जाता है, a person give a person a bad name and it will be blamed for many things more. किसी व्यक्ति को एक ऐसा नाम दे दो जो बुरा हो या किसी को ऐसा नाम दे दो, वो उसी चीज़ के लिए ब्लेम किया जा सकता है। जैसे किसी पर्टिकुलर इंसान को बता दो चोर है तो उसको नाम दे दो, लोग उसको वेरीफाई करेंगे नहीं करेंगे, उस पर किसी को कहा कहना माने या ना माने, लेकिन वो अल्टीमेटली लोग सोचना शुरू कर देंगे कि ये चोर ही है, उससे दूर हटना शुरू कर देंगे, उसके पास अपना सामान नहीं रखेंगे, ऐसी हरकतें करना शुरू कर देंगे। इसी पॉइंट को कंटिन्यू करते हुए एक हावर्ड बेकर थे, उन्होंने एक हावर्ड बेकर एच बी, तो उन्होंने एक थ्योरी दी थी जिसका नाम था लेबलिंग अप्रोच।
उन्होंने एक थ्योरी दी थी लेबलिंग थ्योरी ऑफ डिविएंस। तो उसमें यही बताया था कि आप किसी व्यक्ति को लेबल कर दो। लेबल मतलब ये होता है कि किसी को उसके नाम से बोल दो कि ये पर्टिकुलर व्यक्ति है, ऐसे ही बिहेव करता है। तो उसने अपने एक्सपेरिमेंट से प्रूव कर दिया था कि जो लेबलिंग थ्योरी है, लोग लोगों के साथ ऐसे, जैसे आपने देखा होगा class में कि किसी भी टीचर्स जो किसी एक स्टूडेंट को मान लेते हैं कि ये पढ़ने में बहुत अच्छा नहीं है, उसके साथ उसके साथ वो उसे वैसा ही बिहेव करना शुरू कर देते हैं, उसको इग्नोर करना शुरू कर देते हैं। तो ये सिमिलैरिटी का पहला पॉइंट है। और जो सेकंड पॉइंट है वो common sense is relate often related to social relationship, social setting और institution which fall under purview of sociology. तो इसमें जो common sense है, common sense का सब्जेक्ट मैटर के हिसाब से बताया जा रहा है कि ये सोशल रिलेशनशिप, जिस सोशल रिलेशनशिप मतलब जो है एक रिलेशनशिप जो सोसाइटी में पाए जाते हैं उनके भी डील करता है। सोशल इंस्टीट्यूशन मतलब जैसे रिलीजन है, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है, इन सबको इंस्टीट्यूशन कहा जाता है। फैमिली हो गई है, तो इनके बारे में वो जो है बात करता है। तो और ये सारी जो टॉपिक होते हैं जैसे इंस्टीट्यूशन है, सोशल रिलेशनशिप है, इनका भी स्टडी Sociology के अंदर ही किया जाता है। तो आप लोग ये दो पॉइंट लिख लीजिए जो सिमिलैरिटी है, क्योंकि पहला पॉइंट जो था ना कि फोर्स जो common sense है ये वेरी क्लोज टू Sociology, और दूसरा दूसरा पॉइंट जो सब्जेक्ट मैटर ऑफ Sociology है वो भी common sense से रिलेटेड ही है। बेसिकली क्या करता है कि जो common sense होता है, common sense sociology को एक रॉ मटेरियल प्रोवाइड कराता है, उसी पे ये जो है अपनी Sociology अपनी थ्योरी बनाती रहती है। और फिर आगे चल के हम लोग अब अब ये तो Similarities हो गई थी जो है sociology and common sense में, और अब हम लोग differences देख लेंगे। What is the difference? Difference में देखेंगे कि जो पहला पॉइंट है आप लोग नोट कर सकते हैं, Sociology जो है और common sense में जो सिमिलैरिटी है उसमें पहला पॉइंट बता दिए, जो common sense है वो स्टेटस क्वेस्ट है। स्टेटस स्टेटस क्वेस्ट। स्टेटस को मतलब होता है कि जो चीज़ जैसे ही है वैसे ही मेंटेन रखना चाहता है, जबकि Sociology क्या है, Sociology जो है चेंज को बताता है, एक्टिव चेंज को पढ़ाई करता है, ठीक है, status quo and active change. और इस it even debates structure and agency intellectually. तो इसमें जैसे जैसे common sense है वो स्टेटस को में बिलीव करता है और Sociology जो है वो एक्टिव चेंज में बिलीव करती है। वो जैसे जैसे इस common sense, जैसे मैन सोसाइटी डुअलिज्म है, तो डुअलिज्म मतलब होता है कि जो है मैन क्रिएटेड सोसाइटी या सोसाइटी इज क्रिएटिंग मैन, तो इस तरह की जो है बातें चलती रहती हैं। और दूसरा पॉइंट ये है, दूसरा पॉइंट ये है कि sociology is sceptic while common sense is enforced through tradition. जो common sense है वो जो ट्रेडिशन में चली आई, चली आ रही चीज़ें हैं उसी पे आधारित है, जबकि Sociology हर एक चीज़ को संदेह की नज़र से देखता है। जैसे फॉर एग्जांपल कोई भी बात होगी रिलीजन में, रिलीजन की बात करें तो रिलीजन में ट्रेडिशनली हर एक चीज़ वो जब भी कोई बात होती है तो हम लोग रिलीजन के बारे में कहते हैं it is in our tradition, it is our religion. तो Sociology इस चीज़ को हमेशा क्वेश्चन करती रहती है। इस चीज़ को Sociology हमेशा क्वेश्चन करती रहती है कि ये ट्रेडिशन क्यों है, ऐसा क्यों है, इस चीज़ को हमेशा कुछ जो है इस चीज़ को क्वेश्चन करती रहती है। और दूसरी बात है common sense explains many thing irrationally, जबकि Sociology क्या करती है, it explain the things in very scientific and rational way. अगर आप देखोगे तो if you take the example of poverty, poverty के बारे में अगर common sense का एक्सप्लेनेशन होगा तो अ, लोगों को कह-, हमेशा कहते हुए सुना होगा आप लोगों ने कि जो poverty is a wish of God, ये भगवान के द्वारा दी गई, भगवान ने हमको गरीब बनाया इसलिए हम गरीब हैं। लेकिन Sociology ऐसा नहीं बोलते। Sociology का कहना है कि आदमी गरीब इसलिए है क्योंकि उसको बेटर अपॉर्चुनिटीज नहीं मिली, उसे उस तरह के अवसर नहीं मिले, स्ट्रक्चर में ही कुछ प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से आदमी गरीब रह गया। ठीक है, तो ये पॉइंट, ये तीसरा पॉइंट था जिसमें देखा हमने देख लिया था common sense explain many thing irrationally and sociology is verified self correcting and academic relief, academic discipline.
और next it is four point, उसमें लिख सकते हो जो common sense है it is assumptive which sometimes is discontinuous and paradox paradoxical मतलब इस common sense क्या कुछ चीज़ें जो कहता है उसमें ही कंट्राडिक्शन आ जाता है। For example opposite attracts as well as fight, तो दो चीज़ आ गई ना, अपोजिट अट्रैक्ट भी करता है, आपने सुना होगा, अपोजिट फाइट भी करता है, तो ये पैराडॉक्स हुआ कि नहीं हुआ, इसी को एक्सप्लेन करता है। और फिर ये पांचवा पॉइंट देख लो, इसमें लिखा common sense has specific roles and duties assigned for genders, poor and tribal. And इसमें ये बताया जाता है कि कॉमन जैसे जेंडर, किसी जेंडर को लेकर कि ये अगर फीमेल है या मेल है तो ये काम जो है फीमेल का है, ये काम ट्राइबल का है, ये काम पुअर का है, इस तरह के जेंडर जो है स्पेसिफिक रोल इन लोगों को असाइन कर दिया जाता है। इसको स्टीरियोटिपिकल थिंकिंग भी बोलते हैं। स्टीरियोटाइप है, common sense है कि ये काम औरतें ही करती हैं, जबकि जो Sociology है, Sociology में आप लोग भी जब पढ़ेंगे तो एक स्टडी पढ़ेंगे मार्गरेट मीड की। उन्होंने स्टडी किया था पाप, पापुआ न्यू गिनिया में। उन्होंने ये जो जेंडर रोल हम लोगों के यहाँ है, हम लोगों की कॉमन सोसाइटी में पाए जाते हैं, इसका रिवर्सल वहाँ पर पाया था। उसमें ये देखा गया था कि वुमेंस बाहर का काम ज़्यादा करती हैं, they are more aggressive as compare to men. Men जो है घर में रहकर ज़्यादा काम करते हैं। इस टाइप के उसने मार्गरेट मीड की स्टडी में प्रूव हुआ था। और which is again the our our stereotypical thinking. और फिर नेक्स्ट पॉइंट है, आप देख लेंगे इसमें जो है common sense is highly value laden. Sociology क्या है, sociology attempt to be objective and scientific. Value laden मतलब होता है कि इट इज किसी भी कोई भी common sense होता है, सोसाइटी की एक वैल्यू होती है, उस वैल्यू के हिसाब से common sense बनती रहती है। लेकिन Sociology क्या यूनिवर्सल स्टडी करती है, वो किसी पर्टिकुलर सोसाइटी से प्रभावित नहीं होती है। common sense में क्या होता है, नेक्स्ट पॉइंट में लिख लो, common sense जो है इसमें जो है वैलिडिटी एंड रिलायबिलिटी नहीं होती है, जबकि Sociology में, सोशियोलॉजिकल थ्योरीज में ये सब होती है। ठीक है, तो ये कुछ पॉइंट हैं जिसमें जो है काम हमने आप लोगों को बता दिया था कि differences क्या कहाँ Sociology और common sense में और Similarities क्या हैं। फिर आगे चल के आप कुछ नई डेवलपमेंट हैं जो Sociology में आती हैं, जिसको हम पोस्ट मॉडर्न पोस्ट मॉडर्निस्ट कहते हैं। तो उनका तो मानना यही है कि sociology is not superior to common sense, there is nothing at eternal truth. Post modernist एक न्यू ब्रांच ऑफ sociology है, उसमें उनका मानना है ये है कि कुछ भी सत्य नहीं है, कुछ भी सत्य नहीं, इटर्नल ट्रूथ नाम का कोई चीज़ नहीं। common sense sociology के पास कुछ पॉइंट है जिसकी वजह से वो बोल देती है कि इन वजह से ये sociology कॉमन से common sense से ऊपर है। लेकिन अफन क्या होता है कि कोई थ्योरी दे दी sociology ने, उसके बाद वो काफ़ी टाइम तक सोसाइटी में रहती है, वो थ्योरी common sense बन जाती है। और फिर नेक्स्ट जो एक है जो फिनोमिनोलॉजिस्ट हैं, तो उनका कहना है कि sociology को ये नहीं ट्राई करना चाहिए कि लोग ऐसा क्यों बिहेव करते हैं, बस उनको ये अटेम्प्ट करना चाहिए कि व्हाट पीपल डू। ठीक है, तो हमने एक जो है एग्जांपल भी दिया था आपको पॉवर्टी का। तो पॉवर्टी में मैंने बताया था common sense कि common sense की वजह से लोग कैसे बोलते हैं कि पॉवर्टी क्यों है, क्यों नहीं होनी चाहिए, और फिर sociology इस तरह से इस तरह से आप अपना आंसर दे के कंक्लूड कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम लोगों ने देख लिया था point which are similar to common sense and sociology के बीच सिमिलरिटी क्या है और differences क्या है। और फिर हम हम लोगों का नेक्स्ट टॉपिक है sociology एज अ साइंस। तो उसमें हम लोग ये देख लेंगे कि साइंस के क्या फीचर्स हैं और sociology उन sociology उन फीचर्स पे कैसे डील करती है उस पॉइंट पे। और उसके बाद हम कंक्लूड करेंगे कि sociology साइंस है या आर्ट है या उन दोनों का मिक्सचर है। ठीक है, okay, thank you for watching this video, bye bye.
Audio Jungle.